हेलो इस्ट्रेंट्स आयम शिवम साहू आज जो हम बात करने वाले हैं कोश्चन नंबर 6 तो ओफ एक्सराइस 5.1 कोश्चन नंबर 6 तो क्या लिखा हुआ है find all point of discontinuity of function where f is defined by आपको यह function given है आपको discontinuity point find out करना है यहां पर तो यहां पर किस तरीके से करेंगे देखे आपको जो limit देखे रखिए वो क्या देखे रखिए x is less than equal to 2 पर जो आपका function होता यह होता है x is greater than 2 पर जो आपका function होता है वो यह होता है मतलब आप जब आपको solve करना तो मतलब 8x equal to 2 पर solve करना है सबसे बिले LHL LHL में देखेंगे सबसे बिले लिखने का तरीका limit x tend to 2 के लिए solve करना है तो 2 minus f of x हुआ okay तो limit x tend to 2 minus होतो यह हो जाएगा 2 minus h अब 2 minus h मतलब 2 से छोटा तो 2 से छोटा मतलब यहाँ पर function जो रहाएगा वो क्या रहाएगा 2x plus 3 तो यहाँ पर जो function है 2x plus 3 है तो आप देखेंगे लिमिट x tend to x की जब value पूट करता है तो यहाँ पर h tend to 0 होगा तो 2x की जो value वो क्या है 2 minus h plus 3 तो यहाँ पर लिमिट h tend to 0 तो आप देखेंगे 224 minus 2 into h 2h plus 3 तो इसका मतलब h जब 0 पूट करोगे तो 4 plus 3 इतना हो जाएगा 7 तो इस तरीके से आपका क्या find out हो जाएगा lhl ओके अब बढ़ते हैं अपने next rhl की ओर तो rhl जो है वो कैसे solve करें देखेंगे देखेंगा सबसे बिले rhl को लिखने का तरीका आप यहाँ पर लिखिए limit x tend to 2 plus f of x क्या लिखिए 2 plus f of x अब यहाँ पर limit x tend to 2 plus means 2 plus h अब 2 plus मतलब क्या हो जाएगा 2 से बढ़ा तो 2 से बढ़ा जो आपका function है वो क्या है 2x minus 3 आपका function है वो किता है 2x minus 3 तो आप देखेंगे जो आपका function है वो क्या है 2x minus 3 तो इसका मतलब limit x की value जब पूट करोगे तो h 10 to 0 तो 2 x की value क्या है 2 plus h minus 3 तो आप यहाँ पर देखेंगा limit h 10 to 0 2 2 जा 4 2 into h 2 h minus 3 तो आप देखेंगा जब h 0 पूट करोगे तो 4 minus 3 कितना बचेगा 1 तो आपने देखा आपका lhl 7 आय तो यहाँ पर आपने देखा lhl जो है वो not equal है rhl के तो इसका मतलब function is discontinuous function is discontinuous at x is equal to a 2 तो यहाँ पर आपको question number 6 complete समझ में आया तो here our question number 6 of exercise 5.1 is completed ओके अब बढ़ते हैं अपने next question के ओर next question 7th question तो 7th question आप देखेंगा क्या लिखा हुआ है आपको जो function कीवान है function कीवान है modulus of x plus 3 modulus of x plus 3 फिर गीवान है आपको minus 2x फिर आपको गीवान है 6x plus 2 ओके यहाँ पर limit कीवान है आपको x is less than equal to minus 3 फिर यहाँ पर कीवान है x is greater than 3 but less than equal to यहां पर आपको गिवन है एक्स ग्रेटर देन इक्वल टूब टूब तो इस तरीके से आपको यहां पर लिमिट्स भी इस तरीके से गिवन है तो इस तरीके इसमें भी आपको करना तो क्या करेंगे वाप समझते हैं आप देखें यहां पर आप समझें कि यहाँ पर दो हमें इस तो meaning लीजिए at x equal to minus 3 and at x equal to 3 पर इसको solve करना है मतलब at x equal to minus 3 पर भी LHL, RHL, Fx निकालना है at x equal to 3 पर भी आपको LHL, RHL और Fx find out करना है तो यहाँ पर सबसे बेले अपन यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर जो function है आपका modulus के form में होगे तो यहाँ पर आपको जो function given है वो modulus के form में given है तो पेले सबसे बेले modulus का meaning समझते हो तो देखो यहाँ पर modulus का meaning समझेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगा modulus का मतलब क्या होता है modulus का इस्तमाल कब होता है जब x क्या होता है negative होता है तो और x negative कब होता है जब value क्या हो x की less than 0 तो यहाँ पर अपने समझते हैं जैसी देखिए मैंने बुला आप समझे modulus का modulus का इस्तमाल modulus का इस्तमाल कब होता है modulus का use कब होता है कब होता है जब x क्या होता है x क्या होता है negative होता है जब x क्या होता है negative होता है ओके और x negative का होता है x negative कब होता है x negative का होता है जब जब x value is less than is less than 0 x की value less than 0 होती है ओके तो देखिए यहाँ पर इसका मतलब यह है x की value यादि 0 छोटी होती है तो उस concept में जो आपका function होता है modulus का वो होता है minus x और जब x की value 0 होती है तो function होता है 0 और जब x की value greater than 0 होती है तो आपका जो function होता है modulus का वो positive x होता है तो यहाँ पर इस question को देखता है आप समझ रहे होगे इस question में भी modulus लिखा हुआ है और जब जो x की limit दी है वो कित्ती दी हुई है आपको यहाँ पर आप दिखेंगे जो यह question है modulus of x होगे तो यहाँ पर जिए modulus of x plus 3 है तो यहाँ पर आपको जो x की limit दी है less than equal to minus 3 है तो less than minus 3 है minus के form में मतलब यहाँ पर minus लगेगा तो जो आपका question है वो काई में convert होगा देखें f of x is equal to a जो आपको modulus of x हो हो जाएगा minus x plus 3 और यहाँ पर minus 2x 6x plus 2 और चुल लिमिट से आपको given है x is less than equal to minus 3 minus 3 x is greater than minus 3 less than 3 और एकोर जो दिया है x is greater than equal to 3 तो इस तरीके से आपका question conversion होगा क्योंकि यहाँ पर आपको modulus of x लिका होगा था और आपको limit दी है x is less than equal to minus 3 minus 3 मतलब सारी terms minus में रहेगी और modulus positive करता है कब करता है जब minus होता साथ में इसलिए minus x plus 3 यहाँ पर function में लिखाएगा ओके अब यहाँ पर मैंने देखा आपको दो terms के लिए इसको solve करना है 8x equal to minus 3 and 8x equal to 3 पर तो मान लिजिए मैं 8x equal to minus 3 पर solve करता हूँ काई पर solve करता हूँ 8x equal to minus 3 minus 3 पर मैं LHL, RH, Fx find out करूँगा तो केसे करेंगे अपन ध्यान से समझ लिजिए तो यहाँ पर अपन देखते हैं सबसे पहले मान लिजिए LHL find करते हैं सबसे पहले लिखने का तरीका limit x tend to minus 3 minus f of x minus 3 minus ओके फिर यहाँ पर limit x tend to minus 3 minus तो minus 3 minus h हो जाएगा और minus 3 minus मतलब minus 3 से छोटा तो minus 3 से छोटा तो x is less than minus 3 से छोटा आपका जो function है minus x plus 3 तो यहाँ पर जब x की value put करोगा तो limit h tend to कितना हो जाएगा 0 तो यहाँ पर minus x की value जो हो क्या है minus 3 minus h और यहाँ पर यह plus 3 तो limit h tend to 0 तो यहाँ पर होगा minus minus plus 3 minus minus plus h और यहाँ पर plus 3 जब आप h 0 put करोगे 3 plus 3 कितना हो जाएगा 6 तो यहाँ पर lhl की value जो value आएगी वो कितना हो जाएगी positive 6 तो इसी तरीके से आपन rhl भी solve करते हैं तो rhl में जब आप check करोगे तो rhl को सबसे बिले लिखने का तरीका limit x tend to किसके लिए solve कर रहे है minus 3 तो यह हो जाएगा minus 3 plus f of x क्योंकि rhl मतलब क्या हो जाएगा positive तो limit x tend to minus 3 plus है तो minus 3 plus h हो जाएगा minus 3 plus मतलब minus 3 से बढ़ा तो minus 3 से बढ़ा मतलब x is greater than minus 3 मतलब जो function है minus 2 x मतलब जो function है वो क्या है minus 2 x तो और minus 2 x है तो आपने यहाँ पर लिख दो minus 2 x function की जगा पर तो आप देखोगे यहाँ पर limit जब x की value पूट करोगे तो h tend to 0 तो यहाँ पर लिखा है minus 2 x की value कितनी है minus 3 plus h minus 3 plus h तो यहाँ पर जब h tend to 0 पूट करोगे तो यहाँ 0 होगा तो minus 3 into minus 2 कितना हो जाएगा plus 6 तो यहाँ पर जो रहल आएगा वो कितना हो जाएगा positive 6 ओके तो इस तरही किसे आपका lhl भी find हो गया rhl भी find हो गया अब अब बढ़ते है fx की हो तो अब fx क्या होगा minus 3 में तो यहाँ पर जो आपका जो function है वो देखे रहा है x is less than equal to minus 3 less than equal to minus 3 equal to minus 3 पर जो आपका function है वो क्या है minus x plus 3 तो जो यहाँ पर आपका जो function रहेगा वो क्या है minus x plus 3 आपका जो function है वो क्या है minus x plus 3 तो जब आप f of minus 3 find करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे minus x जगब पर minus 3 plus 3 तो मतलब minus minus यहाँ पर plus होगा तो 3 plus 3 तो जब आपको function आएगा minus 3 पर वो कितना आएगा 6 तो इस तरीके से आपने lhl, rhl और fx क्या कर लिया है तो यहाँ पर आप देखोगे आपका lhl is equal to rhl is equal to a f of x तो मतलब यहाँ पर function is continuous at x is equal to a minus 3 x equal to minus 3 पर क्या होगा यह function continuous होगा तो यहाँ पर इस question को आपन solve कर रहे हैं एक तो minus 3 के लिए और एक 3 के लिए भी solve करना होगे तो यहाँ पर minus 3 के लिए इस तरीके solve होगा 3 के लिए आप खुद solve करें do yourself, okay so here our question number 6th and 7th of exercise 5.1 is completed, okay thank you